नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विशाल नामदिव और आज आप सभी के लिए लेके आए हूँ मैं S.S.C.G.D. का पार्ट 2 इसमें हम देख रहे थे हमारे प्रॉपिट लॉस के कुशन हम चैप्टर वाइस आपको मैट्स करा रहे थे जिसमें आज हमारी सेकेंड वीडियो है प्रॉपिट एंड लॉस का पार्ट 2 है यह आज हमारा ठीक है इससे पहले अगर आपने पार्ट 1 की वीडियो नहीं देखिए तो आप उसे जल्दी से देख लेजी इसके बाद यह पार्ट 2 देखिए ठीक है मैं आपको बता दूँ इसके बाद में हम चैप्टर वाइस मैट को कम्प्रीट कर रहा है अगर आप चैप्टर वाइस अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले जाना क्योंकि आपको एक्जाम से पहले सभी के सभी चैप्टर जितने भी आते हैं वो सभी आपको देखने के मिलेंगे सबसे पहते तो सभी टाइब आपके कवर हो जाएंगी, All questions कवर हो जाएंगे अपके, सभी के सभी questions आपके अच्छे से अभर हो जाएंगे डूसरी चीज मैं आपको बता दूं, Exam-Oriented Approach रहेगी, कैसी exam-Oriented Approach हम आपको करवाएंगे बिल्कुल जो आपको एक्जाम में बिदिन सेकंड में जो याद आना चाहिए उस टाइब की वो हम आपको एप्रोच सिखाएंगे ठीक है और दूसरी चीज जो सबसे इंपोर्टेंड मैजस में होती है क्या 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 क्य जाता है ठीक है तो बिना टाइम गवाय हुए हम स्टार्ट करते हैं हमारे कोशन को और एक इंपोर्टन चीज और बता दूँ अगर आप पीडियाप चाहते हो तो आप टेलिग्राम जोइन कर लेना हमारा टेलिग्राम उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो आप टेलिग्राम भी जोइन कर सकते हो स्टार्ट करते हम अपने कोशन को देखिये हमारा फस्ट कोशन एक बार पढ़िए और कोशन को कोसिस किजी करने की फिर मैं आपको करवाता हूँ देखिये एक बार गॉशन को अच्छे से देखें, थोड़ा सा और जूम कर देते हैं आपके लिए, देखें, कुश्चन क्या कहा रहा है पड़िए, एक बेपारी, दस, अठारा परसेंट और बीस परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है, यदि अंकित मूल कितना है, ग्यारा हजार रुपे है तो बिक्रमूल कितना है देखें, सबसे पहले आप समझेए, बिक्रमूल कितना दे रखा है, अंकित मूल कितना है, ग्यारा हजार, अब मैं इस पर डिसकाउंट देना, स्टार्ट करता हूँ, डिसकाउंट दूँगा, आठारा परसेंट, नब आठारा परसेंट की फ्रेक्शन वेल्यू कितनी होती यह दो से काट दो तो, नो बटे में 50, चीक है, मतलब अगर कोई आइटम 50 रुपे का है, तो उसे 9 की छूट दे के 41 में उसे बेच देता है, मल्टिप्लाइ, 20 परसेंट की छूट देता है, कितने की छूट देता है, 20 परसेंट, 20 परसेंट मतलब की अगर कोई आइटम 5 चार बार में, चीक है, चार बार में कट किया, अब आप क्या करोगे, simply calculation कर लेते हैं, देखिए, सबका last digit 6, अब आप एक तरीका देखिए, कि इसमें 11 देख रहा है, मुझे 11, जो option, जो option मेरा 11 का multiple होगा, बो answer होगा, देखिए, 6 और 2, 8, 9, 6, 15, ये नहीं होगा, 6 और 1, 7, 7, ये भी नहीं होगा, 7 और 2, 9, 6, 15, ये भी नहीं होगा, 7 और 2, 8, alternate number digit add करने पर सेम आना चाहिए, 7 और 2, 8, ये मेरा option correct हो जाता, अब चाओ, तो calculation कर सकते हो, 4, 16, 16 का गुणा करोगे, 11 कितना आएगा, 176, गुणा 41 करोगे, 41 करोगे, 40 का गुणा कीजी, तो 40 का गुणा करो तो कितना आएगा, 6, 24, 4, 2, 7, 4, 8, 2, 70, गुणा में, 11 करोगे, 176 आएगा, add करोगे, कितना आएगा, 6, 1, 2, 7, 7, 216, multiply करोगे, तो भी आपका correct answer आजाएगा, ठीक है, अगला question देखते हैं हमारा, देखे, question को देखिए, क्या कहरा रहा है question, एक दुकानदार, दुतरह से अपने गराग को दोका देता है, चीक है, दो 터ीके से देता है, कितने दो तरीके से दोका देता है, पहला, सुद्ड सहध मैं 20%, परसेंट पानी मिला देता है, और सहध की κοीमत, 15% बढ़ा देता है, म 30 रुपे पर केजी की दर से बुक्तान करता है, इसे बेचकर कुल कितना लाब कमाएगा, आप मुझे इसका लाब बताना है, ठीक है, तो यह CP हो गया, इतने का, उसने खरीदा था, 40 कितने का, 40 कि, 40 किलो, 30 कि भाव से मतलब 1200 रुपे, 1200 रुपे इसने पेमेंट की, अब इसका प्रॉफेट परसेंट अगर आप गयात कर लो, तो आंसर आजाएगा आपका, प्रॉफेट परसेंटेज देखिए, प्रॉफेट परसेंटेज कैसे गयात करना देखिए, सबसे पहले तो वो डारेक्ट प्राइस बढ़ा रहा है, प्राइस बढ़ा रहा है, तो डारेक्ट पानी डाल लाए मतलब कि उसके पास क्या है सहएद है एक पानी मिला रहा है मतलब छह यूनिट बेच रहा है मतलब कि जो कहीं न कहीं जो पानी है उसका भी वह पैसा खा रहा है अब देखें बीस बंजा सो तीस चंगा एक सो रटी सो 1.38 कितने का प्रोफट होगा है पर एक स्टे इक करतीятьश कितना प्रोफट हो था 28 परसेंट प्रॉफट डिटा था रेट नंग होगा अगर आप इसको रिवाइस करना चाहते हो, पीडियाप चाहते हो, तो टेलीग्राम पर जुड़ जाना आपको पीडियाप महाँ पर मिल जाएगी, छिक, देखिए, देख लीजिए, एक बार कोशन को अच्छे से समझने की कुस्स कर लीजिए, अगला कोशन देखते हैं मारा देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छे लगती हो, तो कमेंट जरूर करके बताना आप, पर ये कोशन को क्या कह रहा है, देखिए, एक मुवाइल फॉन का अंके तमूल 16,500 है, इस पर 8% की तोहार छुट दी जाती है, इसके अलावन नगत बुक्तान के लिए 5% की दूस कोशिस कीजी कोशन को करने की, देखिए, अंके तमूल इतना है, फिर इस पर छूट दी जाती है, फिर इस पर दूसरी छूट दी जाती है, दो छूट दी जा रही है, ठीक है, देखिए, आपको बताते हैं क्या, ये लिखा मैंने 16,500, 16,500, अब क्या कर रहा है, इस पर छू पर उसे बेच दे रहा है ठीक है एक छूड़ देती अब वो दूसरी भी दे रहा है पांच परसंट की मतलब 20 की आइटम को 19 में बीच रहा है यह यह लिखा है ठीक है जोल करते हैं अब 25 से मैं यह दो 0 काट देता हूं तो 4 आएगा अब इस 4 से मैं यह 20 काट देता हूं तो 5 आएगा अब इस 5 से मैं 165 काट देता हूं तो 5 थी है 15 पांच थी है 15 वैसे 11 का मल्टिपल होना चाहिए आंसर देख लेते हैं क्योंकि इसमें 11 चुपा हुआ हुआ 6 और 1 7 और 1 8 यह नहीं होगा 11 का मल्टिपल 8 और 1 9 और 2 11 7 और 4 11 यह हो सकता है 5 और 1 6 और 2 8 4 और 1 5 यह बि देखिए आप देखिए इसमें लास्ट में 2 है और इसमें लास्ट में 1 है तीन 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 नौ नौ नाम 81 यूनि डिजिट वन और डिजिट सम 11 वो सोरी 11 से डिजिवी जिवल तो कीवल एक ओपसन पॉसिबल ऑपसन नमबर 10 11,400 और 14,421 विदाउट कॉलिशन भी आप कर सकत कर दीजिए अगला देखते हैं हमारा कोई किराना बैपारी 15 पर तीसत के लाप पर चावल बेचता है और बजार के बजन से 20 परसंट कम बजन की उपयोग में लाता है उसकी दोरा कुल अरजित लाप कहत कीजिए ये भी एक अच्छा कोशन है देखिए क्या खरना इसमें देखिए सबसे पहले तो आपको ये जानने है जरूरत है 15 परसंट का लाप कमा रहा है तो ये तो डारेक्ट लाप ही उसका 15 परसंट मतलब की ठीन बटा 20 मतलब की 20 की चीज को 20 जो पे का जो आईटम है उसे कितने में बीच रहा है 20 की आईटम को 3 जाधा मतलब की 30 में उसे बेच दे रहा है अब क्या कर रहा है 20% कम बजन को प्योग कर रहा है माइनस एक बटा 5 मतलब कि 5 सामान गरहाग को दे रहा है खुद 5 में से गया 4 4 सामान खुद ला रहा है और 5 गरहाग को दे रहा है यह इसका मतलब 5 से काट लिजिए 20 को पांच चौक बिस चार चौक 16 रेशो 30 कितने का प्रोफेट हुआ है 16 से 30 में प्लस 7 का प्रोफेट है 7 का प्रोफेट 16 पर 7 का प्रोफेट 16 पर इंटू में 100 ठीक है 700 गुना 16 765 भाग दीजी कितना हैगा 16 चौक 64 6 बचा 16 3, 48, 12 बचा तसम्लब 0, 16, 44, 16, 17 14, 43 तसम्लब 7 यह मेरा करेक्ट आंसर हो जाता है 43 तसम्लब 75 43 तसम्लब 7 आंसर आ गया था ठीक है देखिए यह जो फर्जी बाड़ा वाला कुश्चन होता है जिसमें दुकानदार कभी कम बजन को प्योग करता है कभी ज़्यादा का करता है यह बहुत फिरमस है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है इंपोर्टन कुश्चन की केटेगरी में है यह कुश्चन देखिए एक बाड़ कुश्चन को समझ में आया कि आपको कोई भी दक्का तो परिशानी हो तो आप पूछ सकते हो कमेंड कर सकते हो अगला कुश्चन देखते हैं हमारा पर यह कुश्चन क्या कर रहा है देखिए लतान ने 260 में दो पंगे खरीते एक पंगे को 15% के लाब पर दूसरे को 9% की आनी पर बेचती है पूरे इन देर में ना तो लाब होता है ना आनी होती है यह भी एक अच्छा कोश्चन है यह आपको आना चाहिए इसे दो तरीकिस कर लेते हैं अगर आपको पता होगा था क्या पहला एलिगेशन से दूसरा डारेक्ट में एलिगेशन से बता आते हैं क्या यह पहला पंका था जिस पर उसे 15% का प्रॉफिट हो रहा है यह दूसरा पंका है जिस पर उसे 9% की हानी हो रही है टोटल लावे हानी जीरो हो रही है क्रोस गटा लीजिए तो 9 रेशो 15 ठीक है मतलब की 3 ती यह 9 ती 5 पंदरा यह रेशो आ गया मेरा पूचा क्या मेरे से पंके की क्रेमूल बताई दे कि यह CP का रेशो आ गया यह रेशो का यह का है यह रेशो CP का cost price का रेशो 3 और 5 आट मतलब 8 की value कितनी दे रखिये मुझे 2160 आट की value दे रखिये मुझे 2160 पूचा क्या मेरे से दोनों पंके की तो पहले पंके की निकाल देता हूं मैं तीन का गुणा कर देता हूं आठ से काटा एक साथ जीरो सत्रतिया 3780 एट बन जीरो सत्रतिया एक क्यासी चीक है यह आ गया तो देखिए 810 और किसी में नहीं तो केवल यह answer possible है तो यह मेरा आंसर आ जाता है option number D मेरा correct answer हो जाता है तो चाहिए एलिगेशन से या फिर एलिगेशन नहीं लगड़ा एलिगेशन समझ में नहीं या तो देखिए एक तरीका और बताते हैं करने काइए स्लाइद में नहीं तर सॉताइड में पताता हो इससे लिगेशन पनृफए टिक है और दूसरे पर और रह था उसे कितना 9% की लाँ आनी यह हो रहा था ना 9% की आनी क्यों क्यों कि देखिए मानली पहले सामान पर उसने प्रॉफिट कमाया और दूसरे पर आनी कमा दी ठीक है तो मतलब कि पहले का लाब दूसरे की आनी के एक को लोगा ठीक है पहले का लाब पहले का दूसरे का सेम आ गया तीन देशो पांच इसमें भी तीन देशो पांच आया था मेरा और भाव से भी तीन देशो पांच आ गया दोनों तरीके से जो आपको अच्छा लगए वो आप कर लीजी अगला देखते हैं हमारा कॉश्चन देखिए आपको एक information दे देता हूँ मैं कि अगर आप reasoning भी इसी टाइप से reasoning पढ़ना चाहते हो क्या reasoning तो अभी जो current में topic चल लाए reasoning की class का free चल रही है बिल्कुल YouTube पर उसमें चल लाए है हमारी क्या letter coding letter coding अगर आप join करना चाहते हैं तो इसी channel पर आपको link की मिल जाएगी इसी video daily आती है बिल्कुल यह आपको daily videos मिलेंगी letter coding की तो आप इन्हें भी देख सकते हो ठीक है अगला देखते है देखिए पढ़िए question को क्या कह रहा है यह वाला कुछ बस्तुएं 4500 रुपे में खाली दी जाती है यदि एक तिहाई 15% की हानी पर तो सेस बस्तुओं को कितने परसंट लाब पर बेचा जाना चाहिए ताकि पूरे लेंदेन पर 20% का लाब हो देखिए इस question को आप बहुत सासानी से कर सकते हो division की तरहिए किसे कैसे division से देखिए कितना है एक तिहाई बस्तु में 15% की हानी पर बेची जाती है एक तिहाई मतलब एक एक तिहाई यह होता है ठीक है एक तिहाई को बेचा जा रहा है 15% की हानी पर कितना 15% की हानी पर ठीक है तो सेस बस्तु को कितने परसेंट पर बेचा जाना चाहिए ताकि कुल लेंदेने 20% का लाब कितना लाब चाहिए मुझे total लाब चाहिए 20% का देखीक इतनी वस्तु है इस पर मुझे कम से कम समझे कम से कम मुझे 20% लाब तो चाहिए कितना चाहिए कम से कम 20% लाब तो मुझे चाहिए उस पर तब जाकि मेरा जो घाटा है वो कबार रूपाय कर देखिए माइनस 15 यह प्लस 20 माइनस 15 में से प्लस 20 माइनस कर दिए माइनस का 35 आएगा यहाँ पर माइनस 35 का घाटा हो रहा है तो मैं यह ज़र 35 का इंक्रिमेंट कर देता हूँ अब 1 में 2 पर डिस्टिबीट कीजिए दो से काटा 35 को काटूंगा साड़े सत्रा आएगा साड़े सत्रा को अगर 20 में जोड़ूंगा कितना आएगा 37.5 परतिसत यह उप्सन है उप्सन नमबर C मेरा करेक्ट हो जाता देखिए एक बार इस कंप्लीट पॉर्सन को मैंने सॉल्व किया है इसे देख लीजिए एक बार अच्छे से आया हो समझ मैं तो दो एक ते अगला नुख कुश्शन देखिए एक बैपारी किसी उत्पात के अंके दूल पर 20 परसंट छुट देता है बैपारी इस घटे मूल पर एक और डिसकाउंट दे जिता है 36.5 का तो दोनों का टिक्तियों का एकल डिसकाउंट कित कट होती कितरी होगी कल भी अगर कल की वीडियो देखी तो आपको फॉर्मूला याद होगा कौन सा होता है जब भी दो डिसकाउंट दे रहा हो क्या जब भी दो डिसकाउंट दे रहा हो तो एक उनका सक्सेसिव फॉर्मूला क्या होता है एक्स प्लस वाई माइनस एक्स इंटु वाई अपन में हैंटेट यह होता है दोनों को अगर दो डिसकाउंट का एक successive discount नकाला जाए तो क्या होता यह formula होता ठीक है solve करते हैं x plus y मतलब कि 20 plus 36 कितना होगा 56.5 minus दोनों का multiply करना है मुझे 20 into 36.5 upon 100 20 सकाटा 5 बार मैं 5 से काटा तो 7.3 बार मैं 7.3 minus में से minus किया तो कितना हैगा 7 minus किया तो 49 point 5 minus 3 get 49.2 परसेंट कौन सा option है मेरा option number A देख लीजिए एक बार अगर कोई भी यह formula देखे इंपोर्टेंट है आता रहता है यह formula आप note कर लोगे इसे आप note कर लोगे कहीं पर अगर आप fair बनाते और notebook बनाते तो उसमें जरूर लिख लेना है आपको इसे अगला question देखते है हमारा देखिए एक बार question को कोईस कीजी करने की खुछ से देखिए एक बार यह आपके लिए आप कैसे करते हो इसे देखना इस question को करने के दो तरीके है इस question को आप दो तरीके कर सकते हो पहला कर सकते हो आप इसे ratio में तरसे और दूसरा आप इसे पर लिखवा रिता हूं जब तीन डिसकाउंट दे रखे हैं तो उनका सक्सेसिफ डिसकाउंट का फॉर्मूला क्या होता है देखें X plus Y plus Z minus XY plus YZ plus ZX upon my hundred plus X YZ upon my ten thousand या आपको फॉर्मूला या दोना चाहिए ठीक है अब इसमें बैली फुट करना है मुझे बैली क्या क्या है तीन वैलू है 20 22 और 25 देखें तीनों का एड करना है सबसे पहले एड कीजिए 20 और 20 40 और 20 60 60 और साथ 57 साथ और साथ सुरी 67 परसेंट ठीक है माइनस देखते हैं गबर कंफर्म करते हैं 20 20 40 साथ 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 सही है ठीक माइनस एक्स वाई बाई जैड एक्स देखें इसका मैंने इसमें गुड़ां के कितना आएगा चार सो चालिस प्लस प्लस कितना आएगा इसका इसमें गुड़ां के जी 25 दुनी 550 प्लस इसका इसमें गुड़ां के जी 25 दुनी पचास पांत सो अपन में 100 500 500 1,000, 1,000, 1,400, 4,500, एक सेकिन, एक बार देखते हैं 20, 22, 25 ठीक है 7, 7, 8, 9, 4, 4, 4,4, 4,4b, 25 दुनी 25, जी तुनी 25 locks किti некरा है बच्ची तुनी 50 500 से किया 500 500 1000 1000 और 400 1400 1490 1490 upon मैं हेंडेट करूँगा 1400 कितना आया था 1490 माइनस 90 ठीक है ठीक है प्लस XYZ upon मेंडेट इन तीनों को मिल्टिपला कीजी कितना आयागा 25 गुणा 22 करूँगा तो कितना आयागा 550 550 गुणा 20 करूँगा 550 गुणा 20 कितना हुगा 20 55 गुणी 110 upon में 10,000 एक दो तीन चार यहाँ पर डेस्मिल लग जाएगा 1.1 प्लस 1.1 जीरो इन दोनों का डिफरेंस ले ली जी कितना आयागा चुगदा में से एक गया तो 13 8.0 16 में से माइनस कर ली जी कितना आयागा 16 में से माइनस जाएगा तो 0.00 0.20 6 6 में से 3 गया तो 53 53.20 53 20 ठीक है यह ओप्शन आप देखोगे तो 25 15 15 15 यह वाला उप्शन साहिए ठीक है देख लीजी एक बार यह तो हो गया रेशो अब इसे थोड़ा सा एक बार किससे करके दिखाता हूँ इससे आपको करके बताता हूँ रेशो से ठीक है इसमें fraction format देरा की fraction format तो यह कैसे डारेक्ट हुआ था कैसे हुआ है डारेक्ट हुआ 22 परसेंड और 25 परसेंड इन तीनों का सकसे से रेशो तरीके से 20 परसेंड की fraction value एक बार पांच मतलब पांच की चीज को चार में बिचा जाए 22 परसेंड की fraction value कितना आएगा 2 से 11 बटा 50 मतलब 50 रेशो 39 25 परसेंड की fraction value एक बटा 4 मतलब 4 की चीज 3 में एक से किन 4 की चीज 3 में 50 में से 11 गया 40 में 49 ठीक है सब चार से 4 कैंसल 55 गोणा 5 गोणा 50 कितना होता 500 कितना होता चार थी 120 में से 3 गया 120 में सब गया 117 कितना डिसकाउंट दिया बताओ डिसकाउंट बताओ कितना दिया गया 130 और 133 का डिसकाउंट दिया गया कितने पर दिया गया 130 का डिसकाउंट कितने पर 250 पर 130 का डिसकाउंट दिया गया मुझे कितने पर 250 पर इंटु मैं हेंडेट कर दीजी 25 से काटा दस बार में 25 चोक सो दो दुनी चार दू पंजा 10 133 का दो मैं गुणा करूंगा तो 266 अपन में 5 परसेंट 266 अपन में 5 परसेंट, यह मेरा करेक्ट हो जाता, चीक है, तो मैंने आपको इसे दो तरीकेश करके बदा दी है, चाहो तो आप फार्मूला लगा सकते हो इस कोशन में, या फिर आप चाहो तो रेशो में तरसे भी कर सकते हो, कैसे आप इसमें रेशो भी लगा सकते हो, लेकि कभी इस 23, 24 इस टाइप की फ्रेक्शन दे रखी तो आप सिंपल ही इसे convert करोगे किसमें इस वाले formula से लगाओगे जो फ़हले formula बताया था में दूस्पर ठीक है इस question को आपको करके देखना है अब रेशो मतलब इस जो profit and loss है सोच रहा हूँ किस पर एक class और ले ली जाए ताकि ये पूरी तरह से complete हो जाए इसके काफी हद तक हमारे previous year question हो जाएंगे ठीक है फिर इसके बाद एक class और लेंगे first मेरी हो चकी है second अभी चल रही है और third अभी आगे लेंगे ठीक है तो तीन class हो जाएंगे हमारी profit loss पर अच्छे question प्रैक्टिस हो जाएंगे हमारे in class हो में देखिए एक दुकांदार हर एक दरजन pen खरिजने पर एक pen मुपत देखता है दुकांदार द्वारा दी जाने वाली छूटकी करना कीची देखिए क्या करते है सबसे पहले जब भी आपको इस type के question पोचे तो सबसे पहले आप एक दिमाग लाना दुकांदार की नजर से सोचना क्या दुकांदार की नजर से सोचना दुकांदार क्या करता देखिए मैंने भले ही मतलब दुकांदार हूँ मैं अगर मैंने भले ही एक pen चूड़ दीं किसी को लेकिन कहीं ना कहीं वो पैंट जो मैंने किसी को फ्री में दिया उसे मैं खरीद के लाया हूँगा क्या मैं खुद खरीद के लाया हूँगा उसे ठीक है मैं उसे खरीद के लाया हूँगा ठीक है मैं कितनी पैनों का पैसा दिया हूँ, मैं दुकान दार हूँ, मैंने कितनी पैनों का पैसा दिया हूँ, सामने वाले को भी देखिए, 12 दरज़ान जो मैंने बेची, उसका भी पैसा दिया हूँ, जो एक पैनों फ्री दे रहा हूँ, वो भी मैंने खुद के पैसों से खरी दि देख लीजिए अच्छा कोशन ता बिल्कुल बन लाइन रिकोशन ता ये तो देखिए अगला कोशन देखते हैं हमारा देखिए तीन साइकलیں 16,500 में खरीदी आती है और परीवेहन मतलब कि उसने ले जाने लाने का कर्चा कितना होता है 200 रुपे होता है 8 परसेंड का लाब कमाता है तो साइकल का बिक्रेमूंट मतलब कि सेलिंग प्राइस बताना है साइकल कितने की 16,500 होगी ठीक है देखिए इसमें आप दो तरीके से सोच सकते हो किया पहले तो आप मान लीजिए कि तीन साइकल सोगी है एक साइकल पर दोसों को करचा तो तीन साइकल हो पर कितने का छैसों का करचा तो आप को अधर पर दो तो आप इस पर तो आप का अंसर आ जाएगा वो तीन साइकल का सैलिंग प्राइस आएगा देखिए इससे अच्छा आप तीन साइकल लो को छोड़ दीजे आप फोकस कीजे एक साइकल पर क्योंकि उसने पूचा पिरतेक साइकल की बात चल लए तो मैं कोसिस करूँगा क्या पिरतेक साइकल पर फोकस करने की पिरतेक साइकल पर जुतनी हर साइकल दे रहा कि उस पर फोकस करूँगा मैं देखिए कितने की खरीदी एक तीन साइकल 16,500 रुपे की तो एक कितने की पड़ेगी 35,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 तो बट्टा पच्चीस की चीज को मैं 27 में बीच रहा हूं कितने मैं 27 में पीच नहीं तो पच्चीस चोख सो 4 गुणा 57 गुणा 57 की चीज़ कितना आएगा 473 876 चाहिए लेकिन देखिए 57 आप देखिए इसे मालो 30 है 30 चोख 12 बारा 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 पंचे 60 मतलब की लगवख 6000 के करीब आंसर आएगा मेरा तो 6,126 मेरा आनसर आजाता है अगर आपको नहीं लग रहा तो 57 गुणा 4 गुणा 27 आपका लीजिए तो भी आपका आउसर आजाएगा 6 ऑच बारा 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 ठीक है दोनों 9 के multiple हैं, तो आप इनमे 9 का multiple भी चेक नहीं कर सकते हैं, आप इनमे digit sum भी चेक नहीं कर सकते हैं, वहले एक approximation एक idea लगा सकते हैं, एक तरीका और है क्या, इसमें आप 4 के divisibility चेक कर सकते हैं, किसकी 4 के divisibility, इसमें 4 चुपा हुआ है, चार के divisibility यह कहती है, कि अगर last के 2 ज कि कुशन डारेक्ट इस तरीके से समझ में आ गया हो, तो आप कुशन को ऐसे भी समझ सकते हूं, अगला कुशन भी आपको करवाते हैं, कुशन देखिए कुशन क्या कह रहा है, एक बार आप खुद से इसे ट्राइ कीजिए, फिर मैं करवाता हूं आपको, देखिए एक बार करने के खुद से, बिनोध एक बस्तू खरीटता है, और उसे 5% की आनी पर बेचता है, यदि बैसे 20% कम पर खरीटता है, और 25 अधिक में बेचता है, तो उसे 20% करला होता है, तो बस्तू का पास्तिव करे मूल बताना है आपको, कुशिस कीजिए एक बार करने की, देखिए, खरके बताते हैं आपको, समझना, कोई भी चीज़ जो, नॉर्मली, यह हमेशा 100% गरती है, मैंने माल लिया कि जो उसका CP था, क्या, जो उसका CP था, कितना था, वो 100% था, ठीक है, 5% की हार नी हो रही है उसे, 5% की हार नी कर रहा है उसे, 5% की हानी, मतलब की उसे वो 95% में बेच रहा है ये उसका Selling Price हो गया Selling Price ये उसका Selling Price वो 25% में बेच दे रहा है टीक है, लेकिन अब हो Estoy कंडिशन लगा है, यदी भयह से 20% कम में खरीद ता, मैंने माल लिए 20% कम में खरीदता है, अब हो 80% में चरब सूमस्टिकरवादां कर थे हुअं पर्षे प्रषेंट से 25 स्थारीज साथ आइक कर एकका, यादी commercials है... प्रस इदेहरों चलाएं पाजिफ हो रखेंटेंखें अपलीकर आउडनी ही, 20 रखेंटंदिकरश थी बिखल एक पिछादी के पेले कितले का 15 हैंनु परफान भूर्टि सतले पूर्ग है कि एक्चुल को पिर आता एक हो कार्डी counselors। केवल हो 96% जा रहा है मतलब की, केवल हमको 1% की जानका रही दे रहा है, अगर 1% की वेल्यू 25 है, तो आपको पता ही है क्या 100% की वेल्यू कितनी होगी, पत्चीस सो, ये मेरा आंसर हुचाता है, इस टाइप से कोशन कीजिए, आपको बहुत सांदर तरीक से कोशन समझ में आगे, आप इस टाइप से कोशन करते हो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो आप चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि आपको देखिए, एक तो मैस में, आप जानते हों कि आपको प्रिवियस यहर अच्छे से आना चाहिए, कि आप प्रिवियस यहर आप वो ही में करवा रहा हूँ, तो आपको वीडियो लाइक करना चाहिए, ठीक है, दूसरी चीज, यह आपको लेटेस्ट पैटरन के कोशन देती है, लेटेस्ट पैटरन के कोशन देती है, लेटेस्ट पैटरन के कोशन आपको मिलेंगे इसमें, तो आपको चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, ताकि आपको इसी टाइप के लेटेस्ट पैटरन के कोशन मिलते रहें, अच्छी लगी हो तो कर लेना, मिलते हमारी next वीडियो में